दरभंगा अब बड़ा हो रहा है। दरभंगा की धरती अब विस्तारित हो रही है। यहाँ के आवाम अब स्वास्थ्य, सड़क और आकाशीय उड़ान के बड़े भागीदार बनने वाले हैं। हम एयरपोर्ट की सुविधा ले रहे हैं। एम्स बनने वाला है। इस बीच दरभंगा एक बड़े समारोह की तैयारी में है, जहां से संपूर्ण bihar को बड़ा सौगात मिलने जा रहा है। नए साल में नया कुछ होने की बाट जोहता दरभंगा अब सरकेगा नहीं दौड़ेगा। लंबी तेज पहलगामी दिखने लगी है, जब यह सौगात नए साल पर दरभंगा वासियों समेत bihar के कई हिस्सों को जोड़ता आगे बढ़ने वाला है, जब हमें मिलेगा अम्स दरभंगा के बीच 230 किलोमीटर लंबे नियंत्रित एक्सप्रेसवे। इसकी आधारशिला का मुहूर्त निकल चुका है, जब दरभंगा समेत bihar को फोर लेन की सौगात मिलने वाली है। खास यह केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी इस समारोह की विशिष्टता में अपनी मौजूदगी से तेज रफ्तार की मुहर लगाएंगे। जानकारी के अनुसार इस बड़े सौगात के लिए दरभंगा में बड़ा आयोजन भी होने जा रहा है। इस आयोजन में नितिन गडकरी भी शामिल होंगे। यह कार्यक्रम 5 जनवरी को होगा, जहां श्री गडकरी patna गया डोभी फोर लेन एनएच तिरासी का लोकार्पण भी करेंगे। साथ ही अम्स दरभंगा के बीच 230 किलोमीटर लंबे नियंत्रित एक्सप्रेसवे की आधारशिला भी रखी जाएगी। इसकी जानकारी राज्य सड़क निर्माण विभाग ने देते हुए कहा है कि bihar में 20,000 करोड़ की लागत से राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास दरभंगा में आयोजित समारोह के दौरान होगा। क्या है पूरी तैयारी जिससे bihar में फोर लेन का जाल बिछने जा रहा है? जानकारी के अनुसार इस परियोजना को लेकर बताया जा रहा है कि नितिन गडकरी 5 जनवरी को patna गया डोभी फोर लेन एनएच तिरासी का लोकार्पण करेंगे। इसके अलावा गलगलिया ठाकुरगंज बहादुरगंज एनएच तीन सौ अट्ठाईस ई और पूर्णिया किहार नरेनपुर एनएच एक सौ इकतीस ए का उद्घाटन किए जाने की संभावना है। अब खबर विस्तार से। जानकारी के अनुसार 2015 में आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति ने patna गया डोभी फोर लेन की लागत 5,519 करोड़ आंकी थी। इस परियोजना को पूरा करने का अंतिम समय 2023 निर्धारित है। लेकिन गया में रेल ओवरब्रिज के निर्माण के लिए भारतीय रेलवे से मंजूरी नहीं मिलने के कारण इसमें देरी हुई। यह समारोह दरभंगा में आयोजित की जाएगी। इसमें अम्स दरभंगा के बीच 230 किलोमीटर लंबे नियंत्रित एक्सप्रेसवे की आधारशिला भी रखी जाएगी। इसको लेकर अधिकारियों ने बताया कि केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी आदिलबारी, सोनपुर, मानिकपुर, पूर्वी चंपारण रोड, सीवान मशरख और सीवान हतौना रोड पर काम शुरू करने की औपचारिकता भी पूरी करेंगे। आदिलबारी मानिकपुर रोड बुद्ध सर्किट तो सीवान मशरख और हतौना रोड रामायण सर्किट का हिस्सा है।
इसके अलावा गलगलिया ठाकुरगंज बहादुरगंज एन एच तीन सौ अट्ठाईस ई और पूर्णिया किहार नरेनपुर एन एच एक सौ इकतीस ए का उद्घाटन किए जाने की संभावना है। वे patna सरिस्ताबाद नाथुपुर के बीच तीन किलोमीटर लंबे फोर लेन विस्तार की आधारशिला रखेंगे। यह रोड patna ग्याडोभी फोर लेन को सरिस्ताबाद में patna बाईपास के पास जोड़ेगा।